इंद्रागांधी नेस्नल ओपेन युनिवर्सिटी आप वेपसायट सामने देख रहे हैं इसने परिक्षा के फॉर्म की घोशना कर दी है और इसने अपने वेपसायट पर परिक्षा के form का विवरण दे दिया है जो लोग परिक्षा देना चाहते हैं अर्थाथ PGDT में अगर आपने जुलाई 2022 में अड्मिशन लिया है या फिर जो लोग अन्य पाठिकरम जैसे B.A.M. में कर रहे हैं उनके लिए यह सूचना है अगर एक वर्स पूरा होने जा रहा है तो जून के सत्र की परिक्षा में आप बैठना चाहते हैं तो form भरना आवश्यक होगा देखिए यहां उपर ignu.ac.in अब देख सकते हैं यह मैंने website mobile में खोला है इसमें आपको करना क्या है जब आप नीचे की तरफ जाएंगे तो यह देखिए नीचे जाएंगे अगर आपको अपना विवराण देखना है तो यहां एक विकल्प है Enrollment Enrolled Student यहां Enrollment Number डालना है और उसके बाद फिर आपका प्रोग्राम डालना है Date of birth डालना है यहां साब लॉग इन कर सकते हैं आईकार्ड वोगर निकालना है या कुछ करना है और जब आप नीचे जाएंगे तो देखिए यहां लिखा हुए Link for Online Submission of Examination for June 2023 Term and Examination Term and Examination के लिए हम इस पर क्लिक करेंगे क्लिक करेंगे तो देखिए यह जो वेबसाइट खुला है इसमें कुछ मांगता है आपसे Students are requested to fill the examination form यह तमाम चीजें इसको close कर दीजे और last date है इसका 5 April शाम के 6 वजे तक without late fee तो आप इसमें नीचे की तरफ जाएंगे देखिए इसमें schedule दिया हुआ है कि 6 March चे 5 April तक अगर आप form भढ़ते हैं तो 200 रुपया पर course लएगा theory course के लिए और practical lab course के लिए इसमें लिखाव एक्जामेशन fee 200 per theory paper और practical up to 4 credit 300 above 4 credit 500 और project का fee इनोंने 300 रुपया मांगा है और 4 credit से अगर उपर है तो 500 रुपया मांगा है और 26 April तक आप भढ़ते हैं तो फिर 200 रुपया पर course और late fee 1100 रुपया लएगा 6 April से 25 April तक आप भढ़ते हैं तो late fee आपको 500 रुपया देना पड़ेगा आगे बढ़ते हैं इसमें form जमा करने का सारा विवरन लिखा हुआ है और विवरन के बाद जब आप इसमें नीचे जाएंगे देखिए नीचे ऐसे चलते जाएंगे तो यहां आपका देखिए अगर आप date sheet देखना चाहते हैं तो यह नीले रंग का लिगा हुआ है click here to view list of examination centers यहां देख सकते हैं और उसके बाद यहां देखिए declaration लिखा हुए यहां एक tick करना है देखिए नील रंग में tick हो गया वह करने के बाद proceed to fill online examination इस पर click करेंगे और यहां आप अपना enrollment number डालेंगे select program जो भी आपका program है ABCD लिखा हुआ है BA लिखा हुआ है BABC सारा alphabetically लिखा हुआ है आप जो भी program करना चाहते हैं वो program चुने और चुनने के बाद examination center reason किस छेतर में है जैसे मान लीजे मुझे Kolkata चुनना है या कोही माजो भी है मैं Kolkata चुनता हूँ Kolkata आपने चुना और इसके बाद यह कपच्चा डालना है कपच्चा डालने के बाद फिर आपका portal खुल जाएगा और फिर आप उसमें अपने course select करें course select करने के बाद examination fee select करें और examination center select करें select करने के बाद जम्मा करते हैं और इस तरह से आप इसमें form भर सकते हैं तो देर ना करें अगर आप पैसे बचाना चाहते हैं लेट फिके तो यथा शिग्र form भर लें